मैं उपस्तित सभी सम्माननी नागरिक बंदों इस रेल कोच फैक्टरी को चलाने वाले सभी संचालक साथियों विवेकानंद, विचार मंच और उसको आगे बढ़ाने वाले मेरे सभी सहीयोगियों मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ कि आप में शहीद आजम भगत सिंग के बलिदान दिवस की पूर्व संद्या पर इस कारिक्रम का आयोजन किया और मुझे आप से कुछ संबाद करने का विचार प्रस्तुत करने का मौका मिला मैं सबसे पहले धन्यवाद करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ वेवेकानन विचार मंच का जिनों ने ये सवायोजन किया आपका विशेश आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने अपने घर में से आज का कुछ समय निकाला और यहाँ आप सब उपस्तित हुए और मेरे सहयोगी श्रियगदत जी, शुरेश भाई, राकेश जी ये सब जो पिछले कई दिनों से मेरे साथ हैं उनका भी आभारी हूँ कि उन सब के सहयोग से मैं आपके साथ आपके सम्मुख पहुँच सका भारत देश ने 6,32,000 करांतिकारी हैं जो शहीद हुए 6,32,000 करांतिवीर थे जिनोंने इस देश की आजादी के लिए शहादत दी भगत सिंग उनके सरवच शिखर पर हैं ऐसा पूरा देश मानता है शहीद आजम का खिता भगत सिंग को मिला ऐसा पूरे देश की तरफ से उनकी ये भावना है कल 20 मार्च को पूरा भारत देश उनकी शहादत का इस्मरण करेगा उनको शर्द धानजली देगा भगत सिंग जी की शहादत के बारे में आप सब बहुत कुछ जानते हैं छोटी सी एक जानकारी जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि श्रीव रज्मोहन जी ने जो जानकारियां दी उसके साथ वो कॉम्प्लिमेंटरी है उन जानकारियां को और आगे बढ़ाने वाली है अंग्रेजों की सरकार ने 24 मार्च 1931 का दिन तए किया उनको फासी देने का लेकिन एक दिन पहले फासी क्यों दी उसकी कहाणी अगर आप सब जाने तो बहुत अच्छा होगा अंग्रेजों की सरकार में सरदार भगत सिंग को एक दिन पहले ही क्यों फासी के फंदे पर लटका दिया बिना किसी को बताए बिना किसी को जानकारी दिये हुए क्यों अंग्रेजों की सरकार ने अपने ही कानून और नियम का उलंगन किया भगत सिंग जी को फासी देने में नियम और कानून का उलंगन क्या था आप जानते हैं कि अंग्रेजों की सरकार दुनिया के जिन्भी देशों में चली और वहाँ पर उन्होंने फासी देने के लिए जो नियम काईदे कानून बनाए उन में से एक नियम ये है कि किसी को भी फासी दी जाती है तो सुबह के समय दी जाती है सुबह का समय फासी देने के लिए निश्चित किया हुआ है दुनिया के सभी देशों में इसका पालन होता है आपको थोड़े दिन पहले याद होगा इराक के पूर्व राश्रुपती सद्दाम हुसेन को भी फासी दी गई तो सुबह कहीं समय है सारे दिनिया के सभी देशों में ये नियम लागू है और आज से नहीं लगवक सो सवासो वर्ष से अंग्रेजों के देश में भी यही नियम था कि फासी सुबह दी जाती है और दी जानी चाहिए तो 24 मार्च को सुबह उनको फासी देने का समय था छे बजे के आसपास लेकिन 23 मार्च की रात को ही फासी हो गई बिना किसी को बताए कारण इसके पीछे जानना चाहिए मैंने भारत देश के जो शहीद है बगत सिंग, उधम सिंग, चंदरशेकर, सुबह शंद्रभोस, आशपा कुल्ला, तांतिया टोपे जहासी ग्रानी लक्ष्मवाई, नाना फरनवीस ऐसे 6,32,000 क्रांतिवीरों के बारे में कुछ दस्तावेज इकट्टे किये हैं और वो दस्तावेज भारत में नहीं मिले लंदन से मिले हाउस ओफ कॉमन्स की लाइबरी अंग्रेजों की संसद में से तो बगत सिंग जी के बारे में जो दस्तावेज मिला वो ये बताता है कि अंग्रेजों की सरकार बहुत घवराई हुई थी बगत सिंग जी को फासी बोने से अंग्रेजों की सरकार बहुत घवराई हुई थी मेरा माताओं बहनों से निवेदन है कि ये दो बच्चे हैं इनको या तो अपने पास बिठा ले भगत सिंग जी को फासी देने से अंग्रेजों की सरकार बहुत घवराई हुई थी वो दस्तावेज ये बताते हैं अंग्रेजों की संसद में विशेश अधिवेशन बुलाया गया और उस पर चर्चा हुई चर्चा दो इस्तर पर थी एक तो ये था कि क्या भगत सिंग की फासी को माफी दी जा सकती है अंग्रेजों की संसद के अंदर कुछ संसद थे जो ये बात कह रहे थे उनका कहना क्या था उनका कहना ये था कि अगर भगत सिंग जी को फासी हो गई तो भारत में बगावत हो जाएगी और हिंदुस्तान में एक नहीं ऐसे हजारों भगत सिंग आ जाएंगे अंग्रेजों की सरकार को उन सब को दवाना बहुत मुश्किल हो जाएगा हम हिंदुस्तान में राज नहीं कर पाएंगे हो सकता है कि हमको एक दो महिने के अंदर ही भारत छोड़ना पड़ जाए ऐसा उनको लगता था कारण उसका क्या था अंग्रेजों की सरकार के लिए जासूसी करने वाली एक संस्था जो उन्होंने भारत में बनाई थी जो आज भी चल दी है जिसको आप बोलते हैं LIU Local Intelligence Unit ये अंग्रेजों की बनाई गई संस्था है तो LIU की रिपोर्ट जा रही थी यहां से नियमित रूप से आप जानते हैं कि फासी की सजा देने का फैसला तो हो गया था लगबग 2,5 साल पहले और उन 2,5 सालों में लगातार यहां से रिपोर्ट जा रही थी LIU की और वो रिपोर्ट ये कह रही थी कि अगर भगत सिंग जी को फासी होती है तो सारे भारत में एक साथ बगावत होगी और अंग्रेजों को मुश्किल हो जाएगा राच चलाना तो अंग्रेजों की संसद में इस बात का बहुत डर था उसी समय संयोग से 1931 में महात्मा गांडी लंदन गए हुए थे अंग्रेजों की सरकार से बाज़ता करने के लिए अंग्रेजों का उस समय का जो सबसे बड़ा मेता था, व्यक्टी था, लीडर था वो इर्विन था इर्विन के साथ गांडी जी की बात जब चल रही थी तो इर्विन ने गांडी जी को कहा कि आप अगर चाहें तो हम भगत सिंग की सजा को माफ कर सकते हैं गांडी जी ने कहा बिना शर्थ तो उन्होंने का नहीं, बिना शर्थ तो नहीं लिखें, सौरी, I am very sorry, मैंने अंग्रेजों के इस खिलाफ बगावत की है, मुझे इसका बहुत अफसोस है, दुख है, मैं आगे ऐसा कभी नहीं करूंगा, इस तरह का एक माफी नामा लिखें, और भगत सिंग जी के हस्ताक्षर उस पर हो, और मेरे सामने आप उसे प्रस्तु मान नहीं सकता, जिसके बारे में भगत सिंग जी का कंसेंट मेरे पास ना हो, तो इर्विन ने कहा कि आप भगत सिंग जी का कंसेंट ले लीजे, समय आपके पास है, एक साल का वक्त है, तो गांदी जी ने कहा कि मैं अभी तुरंट थोड़ी, दो-चार दिन की आपसे महलत चाहता हूँ, मैं एक टेली ताम करूँगा, मेरे एक मित्र को टेली ताम करूँगा, वो लाहर सेंट्र जेल में भगत सिंग जी को मिलेगा, और आपने जो कहा है, मैं भगत सिंग जी तक पहुचाने की कोशिश करूँगा, अगर बात बनती है, तो हम इस पर आगे गांदी जी ने एक टेलीग्राम किया भारत देश के एक अच्छे व्यक्ति महतुपूर व्यक्ति उनका नाम था तेज बहादुर सप्प्रू अलहबाद हाई कोर्ट में बहुत उचे वकील माने जाते थे कश्मीरी थे गांदी जी का टेलीग्राम सप्प्रू जी के पास आया और कहा कि तुरंत जाओ लाहोर जेल में बगत सिंग जी को मिलकर आओ और पूछो कि इर्विन ऐसा कहता है कि आप एक माफी नामा लिखकर दो तो आपकी सजा फांसी की माफ की जा सकती है सप्प्रू जी जब पहुँचे बगत सिंग जी को मिलने के लिए और ये जानकारी उन्होंने जब बगत सिंग जी के सामने दी तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई भी शर्त अंग्रेजों की मंजूर नहीं है मैं नहीं मानता कि मैंने कोई गलत काम किया है इसलिए माफी नामा लिखने का कोई प्रश्ण नहीं है सप्रू जी ने एक दूसरे तरह से उनको समझाया कि भगत सिंग जी अगर आपकी फासी रुख जाएगी आप जेल से छूट जाओगे तो आपके जैसे कितने करांतिवीरों को आप ट्रेनिंग दे सकते हो तयार कर सकते हो भारत की आजादी जल्दी आएगी तो भगत सिंग जी उनकी बात को काटते हुए कहा कि नहीं उल्टा होगा अगर मैं छूट गया मेरी फासी की सजा माफ हो गई मैंने ये माफी नामा लिख कर दे दिया तो भारत में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का ये जो अभयान शुरू हुआ है ये पूरा अभयान ही ठंडा पड़ जाएगा दूसरा कोई भगत सिंग इसमें से निकल कर नहीं आएगा सब पुरू ने कहा क्यों तो भगत सिंग ने कहा कि हिंदुस्तानियों की एक खासियत है भारत वासियों की एक खासियत है कि वो मरने से नहीं डरते हैं लेकिन मरने से पहले का जो दर्द होता है उसको वो सह नहीं सकते हैं ये बहुत गहरी बात उन्होंने कही मरने से तो नहीं डरते है एक मिनट में म्रत्यू आ जाए کوई हिंदुस्तानी को उस से फरक नहीं पढ़ता لेकिन म्रत्यू आने के पहले का जो दर्ट होता है वो उनकी तकलीफ बढ़ा देता है मैं भी ऐसा ही एक हिंदुस्तानी हूँ मैं मेरी तकलीफ बढ़ाना नहीं चाहता मैं तैय कर चुका हूँ कि मुझे फासी हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता सप्रू जी का दूसरी बार तीसरी बार तीन बार आना हुआ लाहर सेंटरल जेल में सिर्फ ये समझाने के लिए उन्होंने देख लिया कि वो तैयार नहीं है और फिर सप्रू जी ने वापस गांदी जी को टेलीग्राम किया कि बापू बगत सिंग जी का ये मानना है कि उनको फासी हो जाए वही भारत देश के लिए और उनके अपने संकल्प के लिए अच्छा है आप लिहाजा इर्विन के साथ कोई बात अगर करें तो माफी नामे का शब्द बीच में ना लाएं क्योंकि वो लिखने को तयार नहीं है और हम मैंसे भी कोई नहीं चाहता कि वो माफी नामा लिख कर दें क्योंकि मानते हैं हम उन्होंने कुछ गलत नहीं किया उन्होंने अपने भारत की आजादी के लिए किया है भारत इस समय ठंडा पड़ा हुआ है शम्दु पर ध्यान दीजे सब्पुरू जी का गांदी जी को टेली गाम कह रहे हैं भारत इस समय ठंडा पड़ा हुआ है उन्नीस सो उन्नीस में एक ज्वाला उठी थी ज़ियां वाला भाग हत्या का अंड हुआ था उसी समय हम चाहते तो अंग्रेजों को भारत से मार के भगा देते लेकिन हमने उस अंसर का फाइदा नहीं उठाया ऐसी ही ज्वाला 1857 में उठी थी भारत वासियों ने तब भी उसका पूरा लाब नहीं उठाया हम चाहते तो 1857 में अंग्रेजों को मार कर भगा देते फिर वो कहते हैं ऐसी ही एक ज्वाला 1880 में उठी थी हम चाहते तो 1880 में अंग्रेजों को मार भगा देते लेकिन वो भी समय हमने गवाया अब फिर से ज्वाला उटने की तैयारी है इसको ठंडा मत होने दीजिए और करपया करके इर्विन के साथ बगत सिंग जी के माफी नामें पर बाचीत बन कर दीजिए गांदी जी को टेलीग्राम मिला लंदन में उन्होंने एक मीटिंग बुलाई उस मीटिंग में वो सब करांदी वीर शामिल थे जो लंदन में रहकर भारत की आजादी की लड़ाई के लिए काम करते थे उनके सबसे बड़े नेता थे श्याम जी करश्न वर्मा आप सबी जानते उन्होंने एक बहुत बड़ा भवन बना के दिया लंदन में जहां पर क्रांदी वीर जाते थे इकट्य होते थे ट्रेनिंग चलती थी वैचारिक मन्थन होता था सोने ठहरने रहने का इंतजाम होता था उसका नाम उन्होंने बहुत सुंदर रखा था India House इंडिया हूश श्याम जी क्रशन वर्मा ने अपने खुद के कमाई गई पैसे से बनाया था इसी श्याम जी क्रशन वर्मा के इंडिया हूश में बगत सिंग जी के बारे में आखरी meeting हुई जिसमें वो खुद मौझूद थे और उनके जैसे कई और क्रांतिकारी मौजूद थे सबसे पूछा गया कि इर्विन का प्रपोजल है क्या करना है तो उन्होंने कहा कि इर्विन बहुत चालाक आडमी है और अंग्रेजों की सरकार बहुत खतरनाक है भगत सिंग को माफी नामा वो देना चाहते हैं लिखवा कर अपनी सुरक्षा के लिए भारत की आज़ादी के लिए नहीं क्योंकि अंग्रेजों को डर है कि अगर भगत सिंग को फासी हुई तो बगावत इतनी बड़ी है व्यवस्था उलट जाएगी सेना में बगावत हो सकती है आर्मी में बगावत हो सकती है एर फोर्स में बगावत हो सकती है नेवी में बगावत हो सकती है पुलिस में बगावत हो सकती है क्योंकि आप जानते हैं कि भगत सिंग का मुकदमा जितने दिन इस देश में चला उतना ही उनकी लोगप्रियता बढ़ती चली गई और भगत सिंगी की लोग प्रियता भारत नहीं भारत के बाहर जो रहने वाले भारतवासी थे वहां तक पहुँच गए तो उस लोग प्रियता से अंग्रेज डरते थे इसलिए उन्होंने संसत में एक विशेश बैठक बुलाई और उसमें उन्होंने फैसला किया कि अगर भगत सिंगी को फासी हुई तो उनके जो परिवार के लोग हैं उनके जो मित्र हैं रिश्टेदार हैं वो उनका शरीर मांगेंगे और उस मरत शरीर को जुलूस की तरह से वो एक procession के रूप में निकालेंगे सम्मान सहित उनका अंतिम संसकार करेंगे और ऐसी भावना भढ़केगी अंग्रेजों के खिलाफ कि शायद पंजाब से हमें भागना पड़ जाए हो सकता है कि एक बहुत बड़ा भारत हमें खाली करना पड़ जाए तो अंग्रेजों की संसद में जब ये सब तरफ से बहस हो गई एलाईउ की रिपोर्ट भी आगई और एलाईउ की आखरी रिपोर्ट थी कि अगर बहगत सिंग्जी को फासी होती है और उनका अंतिम संसकार सम्मान के साथ نागरिकों को करने का मौका मिलता है समय मिलता है तो ये तैह है कि पूरा पंजाब जलेगा और अंग्रेज सरकार बचा नहीं पाएगी अपने आपको क्योंकि अंग्रेज सरकार के नीचे काम करने वाले जो हिंदुस्तानी है उन्होंने संकल प्ले रखा है कि वो बगावत शुरू करेंगे एक L.I.U. आफीसर ने तो यहां तक लिख दिया कि 1857 में भारतवासियों से एक गलती हो गई थी वो हमारे लिए बड़ी अच्छी हुई और भारतवासियों को भारी पड़ी वो गलती क्या थी आप जानते हैं 1857 का जो क्रांति वैला संग्राम था उसको एक साथ शुरू करने का फैसला हुआ था और उसकी एक तारीख तै की गई थी लेकिन हमारे भारत के अति उच्छाही क्रांतिकारियों की कारण उस तारीख से लगवग 10-11 दिन पहले ही बगावश शुरू हो गई तै हुआ था एक दिन वो था 10 मई 1857 लेकिन कहीं पर 30 अप्रेल कहीं पर 1 मई कहीं पर 2 मई इस तरह से अलग-अलग बगावश शुरू हो गई बेरक पूर की छावनी में अलग तारीख को कलकत्ता में अलग को मेरट में अलग, दिल्ली में अलग तो यह जो अलग-अलग शुरू हुआ इससे अंग्रेजों ने आर्मी की ताकत से उसको दबा लिया जो एक साथ दस मई को शुरू होता तो अंग्रेजों की ताकत नहीं थी कि वो उसको दबा पाते तो L.I.U. के एक आफिसर में लिखा ब्रिटिश पार्लिमेंट को कि जो गलती हो गई हिंदुस्तान के लोगों से 10 मई 1857 को वो गलती अब वो ठीक करना चाहते हैं बगत सिंग की फांसी का दिन तै किया हुआ है उसी दिन सारे देश में एक साथ बगावत होगी अंग्रेजों के खिलाफ तो आप कुछ ऐसा करिए कि ये बगावत ना होने पाए तब अंग्रेजों की पार्लिमेंट में प्रस्ताव पारित करके भारत में अंग्रेजों के अधिकारियों को बोल दिया गया कि किसी भी तरीके से पता ना चले लोगों को ऐसे करके फांसी दे दीजए तो यहाँ जेल के अधिकारियों ने लाहोर के सुप्रिंटेंडेंट से कहा कि इसका एक ही विकल्ब है कि हम एक बिन पहले रात में ही बगत सिंग को फासी पर लटका रहे फिर सुप्रिंटेंडेंडेंट ने पूछा फिर तो फिर उसने का कि फासी पे लटकाने के दो-ती मिनट में म्रत्व हो जाएगी हम उनके शब को लेके जाएंगे और जेल के बाहर कहीं भी कोई इस्तान पर आग लगा के जला देंगे रात भर में शब जल जाएगा सुबह तक लोग जब आएगे फासी की इस समय पर तब तक उनको राख मिलेगी इस चाला की और कुटलता के साथ 23 मार्च की रात को उनको फासी पे लटका दिया और जैसे ही फासी पर लटकाया तो मृत्यू होने के बाद उनके शब को एक ट्रक में रख कर जेल से बाहर निकाला और उस ट्रक को चलाने वाला जो ड्राइवर था उसको बताया नहीं गया कि इसमें क्या जा रहा है उसको ये कहा गया कि तुमको ये ट्रक लेके जाना है पीछे ट्रक में कुछ लोग बैठे हैं उनसे बात नहीं करनी है वो कुछ काम करेंगे आपको उनके साथ कुछ सहयोग करना है संबाद नहीं करना है ट्रक के ड्राइवर को शक हो गया कि ऐसा क्या है कि मैं बात नहीं कर सकता वो ट्रक का ड्राइवर अक्सर जेल के लिए सबजियां लेके आता था अक्सर जेल के लिए सामान लेके आता था उसके मनना शक पैदा हो गया और उसने किसी तरह से ये जानने की कोशिश की कि आखिर मामला क्या है जब उसने ट्रक को दोडाना शुरू किया चलाना शुरू किया तो एक जगे बहाने से उसने रोका कि कुछ इसमें टेक्निकल प्राबलम हुई है मुझे जरा ठीक करने में समय लगेगा वो ट्रक से उतरा भूम कर पीछे गया और उसने ये जानने की कोशिश की कि ये माजरा क्या है तो उसको समझ में आ गया कि कोई मृत शरीर है जिसको मैं ट्रक में रखके ले जा रहा हूँ तो पीछे बैठे हुए सिपाहियों से उसने पूछा कि ये क्या है कपड़े में लिप्टा हुआ तो उनने का तुमको क्या लेना देना नहीं मुझे जानकरी दे दो तुम भी भारतवासी हो मैं भी भारतवासी हूँ हमारी तकलीफ ये है कि पेट के लिए नौकरी करनी पड़ दए ये अंग्रेजों की तो बता दो ये क्या है तब उनमें से एक व्यक्ती फूटा और उसने कहा कि ये भारत के सरदार भगत सिंग का शव है तो वो ट्रक वाला परिशान हो गया उचल गया ये कैसे है कल फासी होने भी तो नहीं अंग्रेज सुपरिंटेंडेंट ने रात को इफासी दे दी है अब क्या करना है तो अब हमें आदेश है सिपाही और ट्रक ड्राइवर को कि कहीं पर लकणियां मिर जाए तो किसी पानी के किनारे नदी के किनारे इसको जला देना है फिर उस ड्राइवर के समझ में सारा खेल आ गया उसने कहा ठीक है मैं ऐसा कोई इस्थान चुनने की कोशिश करूँगा जहां पर हम ये सब कर सके इतनी देर में उसने योजना बना ली लाहौर से ट्रक को भगाता हुआ वो लाया और कहां पर हुसेनी वाला पहुँचा हुसेनी वाला आप सब जानते है अमरसर के नजदीक है बारत-पाकिस्तान बॉर्डर पे है हुसेनी वाला में जब वो पहुचा तो लकडिया इकठी करनी है इस बहाने से आस पास के गाउं के लोगों को जाके उसने बोलना शुरू किया कि ऐसा ऐसा हुआ है तब लोग वहां से दोड़े और लोगों को दोड़ाते दोड़ाते वो लेके आया वहां तक तो वो अंदर बैठे हुए सिपाही छोड़ कर भागे और बगत सिंग जी के शरीर को सम्मान के साथ हुसेनी वाला में अंतिम संसकार करने का उस ट्रक ड्राइवर ने बहुत बड़ा पराक्रम किया अंग्रेजों की सरकार ने भगत सिंग को एक दिल पहले फांसी सिर्फ इसलिए दी कि उनको डर था कि बगावत हो जाएगी और हम यहां रह नहीं पाएंगे इस छोटी सी घटना का गंबीर विश्लेशन अगर हम करें अंग्रेजों की पूरी की पूरी सरकार अकेले सरदार भगत सिंग से इतनी घबराई होई थी कि फांसी हो जाए तो बगावत हो सकती है घबराहट इतनी अधिप्ती अंग्रेजों में एक भगत सिंग के कारण और संसद में जब जब भगत सिंग के बारे में चर्चा हुई तो अंग्रेज अधिकारी जिनोंने भगत सिंग को नस्दीक से देखा वो कहते थे कि वो आदमी है मरने से नहीं डरता है और ऐसे हिंदुस्तान में लाखों करांतिकारी हैं जो मरने से नहीं डरते हैं हिंदुस्तानियों को मरने का डर दिखा कर गुलाम बनाना बहुत मुश्किल है कोई और रास्ते हमको तलाशने पड़ेंगे तो अंग्रेजों की संसत की ये बहस और भगत सिंग जी का अंतिम संसकार जो ट्रक ड्राइवर के द्वारा किया गया हुसेनी वाला आज भी भगत सिंग जी की समाधी है आप कभी भी जाएं वहाँ जरूर मत्था टेक कराए अंग्रेजों की सरकार में सरदार भगत सिंग जी को फासी दी राजगुरू और सुखदेव को फासी दी खुदीराम बोस को फासी दी चंदरशेकर आजात को अपनी ही गोली से मारने पर या मरने पर मजबूर किया आखिर अंग्रेजों की सरकार को इन क्रांतिकारियों से तकलीफ है क्या थी एक ही तकलीफ थी कि हिंदुस्तानी क्रांतिकारियों ने संकल्प ले लिया था कि इन अंग्रेजों को इस देश में हम रहने नहीं देंगे इन्होंने भारत को लूटा है इस देश को बरबाद किया है हम इसको रहने नहीं देंगे और अंग्रेजों की सरकार में आखरी किल ठुकी तब ताबूत में आखरी किल ठुकी तब जब 1905 में एक अंग्रेज पागल अधिकारी जिसका नाम था करजन उसने मुर्ख था पूर्ण एक फैसला किया बंगाल भारत का एक बहुत बड़ा राज्जी था उसको दो हिस्सों में बाट दिया हिंदू और मुसल्मान के आधार पर पहली बार इस देश में अंग्रेजों ने जाती और संप्रदाए के आधार पर बटवारा किया बंगाल के दो हिस्से कर दिये बंगाल उस समय भारत का सबसे बड़ा राज्जी था आज पूरा का पूरा आसाम बंगाल बेहार उडीसा उसके बाद आसाम के उपर के सातों राज्जे ये पूरा मिलाओ तो बंगाल बनता था इतने बड़े बंगाल का बटवारा किया हिन्दू मुसल्मान के आधार पर करजन नाम के अधिकारी ने और एक कानौन बना दिया डिवी़िजन ओफ बंगाल एक्ट जैसे ही ये बंगाल का बटवारा हुआ हिंदु मुसल्मान के आधार पर पूरे देश में इसके खिलाफ आग लगी और इस आग को सबसे तेज फैलाने वाले जो व्यक्ति थे वो थे लाला लाजपत्राई उत्तर भारत में पूरवी भारत में इस आग को सबसे तेज फैलाने वाले थे विपिन चंदरपाल नेताओं ने एक मीटिंग की और उस मीटिंग में पुणे नाम का इस्थान उन्होंने तै किया और उसमें उन्होंने फैसला कर लिया कि ये अंग्रेजों की सरकार अब इतनी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है कि हमारे राज्यों को हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बाट रही है इन तीनों नेताओं का एक मत था कि आज इन्होंने बंगाल को बाटा है हिंदू और मुसल्मान के आधार पर कल ये दक्षन भारत का जो प्रांथ है जिसको मद्रास प्रेसिडेंसी कहा जाता था उस जमाले में मदरास प्रेसिडेंसी को बांट देंगे फिर कोई दिन नॉर्थ वेस्ट फ्रेंटियर को बांटेंगे फिर कोई दिन सेंट्रल प्रॉविंस को बांटेंगे इन तीनों नेताओं की दूर दर्शिता आप देखिए 1905 में ये तीनों कह रहे हैं कि फिर किसी दिन भारत को ही बांट देंगे इसलिए पूरी ताकत लगाकर अंग्रेजों का विरोध होना चाहिए तो लाला लाच पत्राई ने उत्तर भारत में कमान समाली विपिन चंदरपाल ने पूरवी भारत में कमान समाली और पश्चिम और रख्षन भारत में लोगमान तिलक ने कमान समाली और पूरे देश में अंग्रेजों की खिलाफ एक माहूल खड़ा किया और उस माहूल का सबसे बड़ा प्रतीक चिल्ल था जहां जहां ये नेता जाते थे अंग्रेजी सामानों की होली जलाते थे अंग्रेजी कपड़ों को जलवाते थे और उनका सबको एक ही निवेदन था कि अंग्रेज भारत को बाट रहे हैं लूट रहे हैं शोशन कर रहे हैं तो इनका कोई माल मत खरीदो इनको किसी भी तरह का सहयोग मत दो इनको किसी भी तरह का सहकार मत करू तो भारत में एक जबरजस्त आंदोलन खड़ा हो गया और उस आंदोलन का नाम स्वदेशी आंदोलन था इस स्वदेशी आंदोलन की आग 1905 से लगना शुरू हुई धीरे धीरे इसमें करांते कारियों ने एकठा होना शुरू हुआ आप सोचो तीन बड़े नेताओं ने फैसला लिया कि हमें ये अंदुलन पूरे भारत में फैलाना है 1905 में और 1911 तक आते आते इन तीन नेताओं के पास एक करोड़ चौबीस लाख कारिकरताओं की फौज थी मात्रब छे साल में आप जरा कल्पना करिए 1905 के हमारे देश के नेता गाउं गाउं जाते थे तो उनके पास जाने के लिए मोटर गाडिया नहीं थी 1905 के हमारे नेता बड़ी बड़ी सभाएं करते थे तो बोलने के लिए उनके पास माईक नहीं था 1905 के हमारे भारत के नेता गाउं गाउं जाते थे तो जाने के लिए एक ही साधन था बैल गाड़ी या तो पैदल तो बैल गाड़ियों पर पैदल चलकर या टट्टूओं पर माने गोड़ों पर बैठकर यही उनके प्रवास का तरीका होता था माईक होता नहीं था सेख्ड़ों लोगों की सभाएं में संबोधन करना पड़ता था सबेरे से शाम तक लोगमाने तिलक की परसनल डाइरी में ने पढ़ी तो पता चला एक एक दिन में आठाठ ददद सभाएं करनी पड़ती एक एक सभा में एक एक घंटे डेटर घंटे बोलना पड़ता था और इन तीनों नेताओं ने बिना थके गाउं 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 ये काम शुरू किया छे साल की इनकी मेहनत का परिणाम निकला कि पूरे भारत में स्वदेशी आंदोलन में एक करोड़ चौबीस लाग कारिकरता इकटे हो गए फिर इनोंने तै कि आप कारिकरताओं की संख्या बहुत है तो अब अंग्रेजी सरकार को जुकाया जाए और इनके सामने कोई ताकत का प्रदर्शन किया जाए तो अंग्रेजी सरकार की अधिकारी करजन को इनोंने नोटिस दिया तीनोंने सहियुक्त रूप से और उस नोटिस में लिखा कि या तो आप बंगाल का बटवारा वापस करो और नहीं तो हम आपके खिलाफ सहयोग, सत्याग रहे और बगावत करेंगे और आपकी सरकार को चलने ही नहीं देंगे करजन ने अपने अधिकारियों को भेजा बात करने के लिए तो इन तीनों नेताओं ने अधिकारियों को कहा कि हमारे पास एक सबसे बड़ी ताकत है कि एक करोड़ चौवीस लाग कारे करता है कि आपके खिलाफ बगावत करते हुए जेल जाएंगे अंग्रेजों के पास जेल की कुल संख्या सत्रे हजार है इस सत्रे हजार जेलों में कुल रह सकने वालों की ताकत अगर गिल लिया जाए तो डेल लाग से जादा नहीं रह सकते हम एक करोड़ चौवीस लाग जेल जाएंगे आप रखेंगे कहा हम जेले तूट जाएंगे आपकी तो अधिकारी बखला गए वो बापस करजन के पास गए और करजन को समझाया कि एक करोड़ चौवीस लाग हैं इनके पास कारिकर था इन्होंने अभिहान में कॉल दे दिया ये सब जेल जाएंगे जेले छोटी पड़ जाएंगी दीवारे डूट जाएंगी सरकार अस्वेस्थ हो जाएगी सारी व्यवस्था तूट जाएगी क्या करना तो करजन ने तुरंत टेलीग्राम किया ब्रिटिश पार्लेमेंट को ब्रिटिश पार्लेमेंट से वापस टेलीग्राम आया कि जो तीनों लेता कह रहे हैं उनकी बात मान लो और सरेंडर कर लो तब करजन ने तीनों को सम्मान पूरवक कलकत्ता बुलाया और उसमें उनके साथ एक समझोता किया समझोता ये था कि डिवीजन ओफ बंगाल एक्ट जो हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बटवारा हिया है ये वापस लिया चाहेगा आप जानते अंग्रेजों की योजना ये थी कि हिंदू और मुसल्मानों को आपस से अलग कर दो क्योंकि आज़ादी की लड़ाई में दोनों साथ लड़ रहे थे इनको अलग कर दो तो उन्होंने एक बंगाल बना दिया पूरवी बंगाल जिसको आज का आप बंगलादेश कहते है एक बंगा दिया पश्मी बंगाल जिसको आज का हम भारत का पश्यमी बंगाल कहते ये बंगाल के बटवारे के आधार पर वो चाहते थे कि देश में कमजोरी आ जाए और संप्रदाय के आधार पर आग फैल जाए माने भारत का बटवारा करने का बीच 1905 में करजन ने डाला 1911 में करजन को अपना ही कदम पीछे खीचना पड़ा कानून वापस लेना पड़ा कानून जैसे ही वापस आया पूरे भारत में खुशी की लहर दोड़ गई और भारतवासियों में एक आत्म विश्वास आया कि हम अंग्रेज सरकार को जुका सकते हैं और उसको सरंदर करा सकते हैं बनिस्वत कि हम एक रहें तो उसी दिन से अंग्रेज सरकार रात दिन योजना बनाती रही कि कैसे भारतवासियों को तोड़ा जाए और कैसे भारतवासियों को फिर से अलग किया जाए और उसी तोडने और अलग करने का नतीजा ये था कि अंग्रेजों की सरकार में भारत के अंदर एक ऐसा आदमी खोजा जो उनके इस काम को आसान करे और उस आदमी का नाम था मुहमद अली जिन्ना मुहमद अली जिन्ना लंदन में पढ़ रहा था उस समय कॉलेज उनका था हैरिस कॉलेज वहाँ पर वो पढ़ाई करता था पढ़ाई करते समय उनकी नजर पढ़ी अंग्रेजों ने तै कर लिया कि इस आदमी को हम भारत में मुस्लिम लीडर के रूप में प्रमोट करेंगे और इसकी मदद से अपनी नीतियों को भारत में लागू कराएंगे मुहमद अली जिन्ना को हमेशा अपने कंट्रोल में रखने के लिए अंग्रेजों ने उसके पीछे एक बहुत बड़ी चाल खे लिए आप जानते हैं कि अंग्रेजों की कौम दुनिया में सबसे निक्रश्ट है कभी भी कानूनी काम करना हो उससे भी कई बुना नीचे गिरकर गैर कानूनी काम भी वो कर सकते हैं किसी राजा के साथ भारत में उन्होंने संधी की अगले दिन उस संधी से पलट सकते हैं तो जिन्ना को प्रमोट करने का तै किया और उसके पीछे अपना एक पिल्लू छोड़ दिया या एक एजेंट लगा दिया उस एजेंट का नाम था एडविना उस एजेंट का नाम था एडविना बाद में यही एडविना माउंट वेटन की पत्नी बनाई गई और उसको भारत में उन्होंने भेजा था बीच का किस्सा ये है कि लगा दिया जिन्ना के पीछे एडविना को एडविना भी उसी कॉलेज की विद्यार थी थी लौ में पढ़ती थी जिसमें जिन्ना पढ़ता था और कुछ सैयोग ऐसा हुआ या दुर्योग ऐसा हुआ कि जहान उन्होंने लगा दिया जिन्ना के पीछे एडविना को और जिन्ना को पता नहीं वहीं उसी समय नहरू जी भी पढ़ाई किया करते थे हैरिस कॉलेज में पंड़े जवारलाल नहरू जो हैरिस कॉलेज में पढ़ा करते थे जिन्ना के साथ कभी कभी चाए कॉफी पिया करते थे दीरे दीरे इस एडविना नहरू और जिन्ना दोनों को शराब पीना सिखाया और दोनों को दीरे दीरे आगे बढ़ाया अंग्रेजों की पॉलिसी थी कि दोनों को पेंपरिंग करते रहना है दोनों को थप थप आते रहना है थोड़े दिन के बाद जब इनकी पढ़ाई पूरी हुई ये वापस आये तो एडविना इनके साथ लग चुकी थी शादी तो उसकी बाद में हुई है पहले वो लग चुकी थी एडविना को ब्रिटिश पार्लिमेंट में एक स्पेशल ओफिसर बना के एक बहुत बड़ी पोस्ट देकर सीक्रेट एजेंसी के जैसे एक पोस्ट बना कर हिंदुस्तान में लगा दिया और उसको कहा गया कि एक ही काम करना है जिन्ना को प्रमोट करते हुए पेमपरिंग करते हुए मुसल्मानों का नेता गोशित करवाना है जिन्ना भारत आ गया पढ़ाई पूरी करके फिर उसके बाद अंग्रेजी अखवार जो यहां छपा करते थे हिंदुस्तान में उन अंग्रेजी अखवारों में जिन्ना के बड़े बड़े बयान, एक छोटी सी बात कहे तो उसको बड़ा करके छापना, फोटो के साथ छापना, ये सब कहानी उन्होंने शुरू की जिन्ना को लगा कि वो बहुत बड़ा लीडर है, वो दिल्ली में एक छोटा सा स्टेटमेंट करता था, अंग्रेजों का आखवार जिसको आप टाइम्स अफिन्डिया कहते हैं, ये अंग्रेजों का अखवार हुआ करता था, इसमें फरंट पेज पे छपता था, जिन्ना को पूछो कि जिन्ना नेता है बन गया तो शिया और सुन्दी कहते थे ये तो कन्वर्टेट है हमारा लीडर नहीं है फिर उनसे दूसरी बात पूछो तो वो कहते थे ये तो सुर का मास खाता है हमारे आतो वर्जित है फिर उसको पूछो तीसरी बात तो ये तो शराब पीता है हम मुसल्मान तो शराब नहीं पीते और सबसे बड़ा अब्जेक्शन था जिन्ना का परिवार ब्याज पर पैसे दिया करता था ये उनका मुख्य बिजनिस था आप जानते हैं कि मुसल्मान व्याज पर पैसा लेना देना पसंद नहीं करते हैं तो वो कहते थे यह मुसल्मान कहां से है तो हिंदुस्तान का शिया और सुन्नी समाज जिन्ना को लीडर कभी मानता नहीं था लेकिन अंग्रेज जबर जस्ती उसको मुसल्मानों का नेता है ऐसा करके पैंपरिंग किया करते थे धीरे धीरे उसकी बारगेनिंग पावर उन्होंने बढ़ाना शुरू किया और कॉंग्रेज में उसको पहले भरती करा दिया कॉंग्रेज के अंदर आके उसने ये कहना शुरू किया कि एक ना एक दिन भारत आजाद होगा तो अलग-अलग हमको संप्रदायों के आधार पर मत विभाजन करवाना है तो कॉंग्रेस के कई नेता कहा करते थे कि नहीं, यह कोई काम नहीं है, यह कोई इशू नहीं है धीरे-धीरे जिन्ना ने देख लिया कि कॉंग्रेस उसकी इस बात से सहमत नहीं है अंग्रेज उसको बरावर इसी के लिए पैंपरिंग करते रहे एक दिन जिन्ना ने कहा कि कॉंग्रेस में मेरा दम घुटता है मुझे ये पारटी छोड़नी है वो अलग आ गया उसी समय अंग्रेजों ने क्या किया कि पुरानी बनाई हुई एक छोटी सी संस्था थी जिसका नाम था मुस्लिम लीग जिसका अंग्रेजों ने कभी रजिस्ट्रेशन किया था सुसाइटीज अफ रजिस्ट्रेशन एक्ट के आधार पर 1906 में उस संस्था का जिन्ना को प्रेजिडेंट बना दिया उस संस्था में मेंबर कितने थे पाँच उसमें से एक जिन्ना चार में एक टाइपिस्ट जो संस्था का काम टाइप करता रहता था एक ज़ाडू लगाने वाला ऐसे करके पाँच मेंबर थे छटा कोई मेंबर नहीं था लेकिन ये संस्था का नाम ऐसा फैलाया टाइम्स ओफ इंडिया में पहले दिन जब मुस्लिम लीग का प्रेजिडिन बना तो जिन्ना का इंटर्विव आया उसमें पूछा गया कि भई आपका उद्देश क्या है तो आजादी लेना तो उसके बाद का उद्देश क्या है तो भारत में मुसल्मानों की सत्ता इस्थापित करा रहा तो वो कैसे संभव है हिंदू तो मैजोरिटी में है तो जिन्ना ने कहा कि अगर संभव नहीं हुआ तो भारत का बठवा रह करना इस तरह से वो आत्मी बढ़ता गया अंग्रेज उसको खात पानी देते गए उसमें बहुत सारा पैसा इंवेस्ट करते गए एक दिन ब्रिटिश पार्लेमेंट में बहस हुई कि हम जिन्ना पर इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं आप जानते हैं जिन्ना का खर्चा करोडों रुपए का साल का ब्रिटिश पार्लेमेंट ही उठाती थी तो ब्रिटिश पार्लेमेंट में एक सांसमत सवाल उठा दिया कि जिन्ना के उपर इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं तो अंग्रेजों का MP नहीं, Prime Minister कहता है क्लेमेंट आरेटली एक दिन पारलिमेंट में और चर्चिल भी बाद में कहता है कि ये हमारा ट्रंप कार्ड है इसमें पैसा हम लगा रहे हैं ताकि जब चाहें तब इसको एनकेश कर सके और ये बात 1949 में कही विंस्टन चर्चिल ने 1942 में कही क्लेमेंट आरेटली ने कि ये हमारा ट्रंप कार्ड है और सच में उन्होंने उसको ट्रंप कार्ड की तरह से इस्तिमान किया 1942 का भारत छोड़ो अंदोलन जब सफल हो गया और अंग्रेजों ने देख लिया कि भारत के करांतिकारियों में बहुत बड़ी लहर पैदा हो गई है भारत छोड़ कर जाना ही पड़ेगा और उससे भी ज़्यादा महत्वण बात ये थी कि Second World War में अंग्रेजों की इतनी पिटाई हो चुकी थी कि उनकी पूरी की पूरी कमर तूट गई थी आर्थिक रूप से वो बहुत कमजोर हो गई थे कारखाने उनके बहुत बुरी तरह से बंद हो गई थे क्योंकि एक तो मंदी चल रही थी इंग्लेंड में और उपर से Second World War लड़ना पड़ा सामने जो उनका दुश्मन था हिटलर वो बहुत ताकतवर था इसलिए अंग्रेजों की कमर टूटी हुई थी तो उन्होंने का अब ये दो देशों को हम समाल पाएं ये संभव नहीं है भारत को छोड़ना ही पड़ेगा अगर हम अपने को बचाना चाहते तो उन्होंने 1942 के अंत्में ही तै कर लिया था कोई समझोता हो सकता है कॉंग्रेज के नेताओं ने जिन्ना से पूछा तो उसने का हाँ हो सकता है क्या हो सकता है मुझे भारत का प्रधान मंत्री बना दो इस पे समझोता हो सकता है तो कॉंग्रेज के नेताओं ने पूछा कि अगर तुम प्रधान मंत्री बनो तो पाकिस्तान छोड़ दोगे हम छोड़ दोगे मुझे प्रधान मंत्री बना दो मैं पाकिस्तान की मान छोड़ दोगा Congress Working Committee की मीटिंग होई उसमें ये बात रखी गई कि जिन्ना बोलता है कि उसको प्रधान मंत्री बनाना है तो नहरू जी ने कहा कि मैं उसको प्रधान मंतरी तो क्या अपने आफिस का चपरासी नहीं बना सकता तो कॉंग्रिस वर्किंग कमेडी के लेताओं ने कहा कि आप उसके साथ इतनी घड़ा क्यों है आप बोलते हैं कि उसको आफिस का चपरासी नहीं बना सकते वो आदमी कह रहा है कि प्रधान मंतरी बना दो तो मैं पाकिस्तान नहीं मांगूँगा तो हमारे लिए तो ये सौधा अच्छा है कि पाकिस्तान ना बने और वो थोड़े दिन के लिए प्रधान मंतरी हो जाए तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में कई बेताओं ने अब्जेक्शन लिया महरू जी के सामने गांदी जी के पास बात पहुची गांदी जी के पास एक व्यक्ति आया करता था जो जिन्ना का फैमिली डॉक्टर था उसने एक दिन आके गांदी जी को कहा विबापू ये आदमी ज़्यादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा मरने वाला है कैसे इसको पीट में भयंकर क्यूवर कुलोसिस हो गया उमर कितनी है गांदी जी ने पूछा तो उसने का मेडिकल साइंस के जितने फैक्स और फिगर है उसका हिसाब जोड़ू तो ये आठ महिने से ज़्यादा जिन्दा नहीं रहेगा गांदी जी ने कॉंग्रेस वर्किंग कमेंटी की मीटिंग गुलाई और कहा कि जिन्दा को प्राइम मिनिस्टर बना दो तो फिर प्रश्न उठा क्यों तो गांदी जी ने का बचेगा नहीं ज्यादा दिन की उमर नहीं है मरेगा कम से कम भारत तो बटवाला नहीं होगा और गांदी जी को इसमें इंटरेस्ट क्या था आप जानते हैं गांधी जी ने एक statement कर दिया था publicly कि पाकिस्तान बनेगा तो मेरी लाश पर बनेगा तो गांधी जी ने कहा कि मेरी तो ये commitment है कि मैं पाकिस्तान नहीं बनने दू तो Congress Working Committee के सामने गांधी जी समझा रहे है कि आठ महीने में मर जाएगा ट्यूपर कुलोसिस हो गया है पीट का ट्यूपर कुलोसिस है बन जाने दो तो नहरू ने का मैं तो तुम डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन जाओ तो फिर बाकी नेता खड़े हो गए मैं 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 तो गांधी जी ने का कोई फाइनेंस मिनिस्टर हो जाओ कोई कुछ हो जाओ कोई कुछ हो जाओ प्राइम मिनिस्टर इसको हो जाने दो तब नहरू ने फिर कहा गांधी जी से और वो आप सुनी और वो रिकॉर्ड की बात है कोई साधरन बात नही है फिर आपको समझ में आएगा कि बारत के बटवारे का जिम्यदार कौन है नहलुजी ने कहा कि बापू अगर जिन्ना प्रधान मंत्री बनेगा तो मैं कॉंग्रेस को तोड़ दूँगा और मैं कॉंग्रेस को तोड़ कर अपना अलग गुट बनाऊंगा और अंग्रेजों के सामने सब्ता के दावे का क्लेम करूँगा जैसे आज हमारे देश में होता ना चुनाव खतम होता है गवर्नर के पास हम जाते हैं ना क्लेम करने के लिए कि मैं कल से सरकार बनाऊंगा तो नहरु जी का स्टेटमेंट है, recorded स्टेटमेंट है गांधी जी के सेक्रेटमी ने रिकॉर्ड किया जिनका नाम था प्यारे लान वो लिखा हुआ है तो नहरु जी कहते हैं कि मैं कॉंग्रेस का एक गुट बनाऊंगा अंग्रेजों के सामने अपना दावा पेश करूँगा हो सकता है अंग्रेज मुझे सप्ता हस्तान तरण करे फिर उसके बाद क्या होगा तब गांदीजी ने कहा कि नहरू अगर तुमारी ये विचार धारा है तो मुझे भगवान अभी उठाए मैं अब एक मिनट भी जिन्दा नहीं रहना चाहता तो मौलाना अब्दुलकलाम ने गांदीजी को पूछा कि आप इतने निराश क्यों हो गए तो गांदीजी ने कहा कि मैंने किसी गलत आदमी के सिर पे हाथ रखा गलत आदमी मने पंडि जमारला नहरू फिर गांदीजी ने अपने सेक्रेटरी प्यारे लाल को कहा कि ये नहरू और जिन्ना में इतनी घ्रणा क्यों है प्यारे लाल ने कहा मुझे नहीं मालू मैं तो गांदीजी ने कहा पता कराओ तो पता कौन कराएगा तो L.I.U. के दिली के ओफिसर को बुलाया जो गांदी जी की प्रार्धना में नेमित रूप से आता था रिपोर्टिंग करने के लिए गांदी जी ने अपने पास बुलाया कि भाई एक रहस से मुझे बता दू क्या कि ये जिन्ना और नहरू एक दूसरे को बसंद नहीं करते फूटी आँग देख नहीं सकते चक्कर क्या है तो L.I.U. के ओफिसर ने का पंदर दिन का समय दे दो मैं आपको बता दूँगा पंदर दिन के बाद वो आया और उसने का कि बापू ओफिशिल रिपोर्ट दूँ के अनओफिशिल तो गानदी जी ने कहा दोनों दो तो उन्होंने कहा कि अनओफिशिल रिपोर्ट ये है जो मैं लिखके नहीं दूँगा लेकिन आप समझ जाएंगे लिखके दूँगा अब प्रत्यक शुरूप से लिखूँगा तो भी आप समझ जाएंगे बात सीधी सी ये है कि ये जिन्ना और महरू एक दूसरे को पसंद इसलिए नहीं करते हैं कि इनके बीच में एडविना है अब आप इसमें से अगर निशकर्ष निकालना चाहें तो भारत का बटवारा एक इस्त्री के कारण हुआ एक और ओरत के कारण हुआ और वो थी एडविना नहरू भी उससे लगा हुआ जिन्ना भी लगा हुआ और एडविना एतनी चाला दोनों को हैंडल करती थी दोनों को हैंडल करती और किन दोनों को तैयार किया उसने नहरू को और जिन्ना को दोनों आपको एक घटना सुनाता हुँ जो आर्काइव्स के रिकॉर्ड में दर्च है किसी दिन ये रिकॉर्ड कुलेंगे तो देश में विस्फोर्ट होगा 3 जुलाई 1947 को एडविना और उसका पती तथा कतित पती माउंट बेटें क्योंकि माउंट बेटें एडविना के साथ कभी बेडरूम में सोया नहीं जितने दिन वो भारत में रहा तो कौन सोता था आप सब जाने माउंट बेटें तथा कतित पती एडविना का 3 जुलाई 1947 को अपनी पत्नी को बिलाता और कहता है कि मैं जा रहा हूं शिंगला क्यों जा रहे हैं अंग्रेजों के यहां से चिठ्थी आ गई है पार्लिमेंट से कि जल्दी से भारत का बटवारा करने के लिए तयारी करो दोनों देशों को अलग अलग करना है चिठ्थी आ गई है मुझे इस पे कुछ काम करना है तो एडविना ने पूछा काम क्या करना है तो उनका मैं जा रहा हूं शिंगला तुम दोनों को लेके मेरे पीछे आओ दोनों मने नहरू और जिन्ना इसको लेके आओ तो एक ही दिन लाना है नहीं नहीं अलग अलग दिन लाना है तो पहले पहुँच गया माहूं बेटे पीछे से एक दिन लेके गई वो नहरू को नहरू को शाम को इशारे इशारे में कहा गया कि आपको बटवारे के पेपर्स पर हस्ताक्षर करने है नहरू ने कहा कि मैं नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकते तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में मुझे पूछना पड़ेगा तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में बाद में कहना पहले हस्ताक्षर कर दो तो नहरू ने कहा नहीं और ये सब थोड़ी देर चला वारताला थोड़ी देर के बाद एडविना ने आर्म ट्विस्टिंग किया और वो आर्म ट्विस्टिंग ये था कि मिस्टर नहरू अगर आप अभी साइन नहीं करते हैं तो मुझे कुछ फोटोग्रेफ्स भारत की प्रेस में रिलीज करने पड़ेंगे और वो फोटोग्रेफ्स क्या थे एडविना के साथ शराब पीते हुए एडविना के साथ डांस करते हुए एडविना के साथ पता नहीं क्या क्या करते हुए एडविना इतनी चालाक महिला थी कि अंतरंग छणों को उसने फोटोग्रेफी से उतरवा के रखा हुआ था कभी भी इस्तेमाल करने के लिए नहरू जी परिशान हो गए कि अगर ये फोटोग्रेफ्स रिलीज हो गए तो क्या होगा इमीडियेट वो तयार हुए और तीन जुलाई को सबेरे ढ़ाई वजे उन्होंने सिगनेचर कर दिये दिल्ली भाग कर आये कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुलाई और कहा कि मैंने तो भारत का बटवारा स्विकार कर लिया तो कॉंग्रेस वाले वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुलाई और इस वर्किंग कमेटी की मीटिंग में आखरी बार उन्होंने कहा कि देखो नहरू ने हस्ताक्षन तो कर दिये हैं लेकिन मैं भारत के नागरिकों की तरफ से इसको माननेता अगर ना दूँ तो अंग्रेजों की सरकार परिशान हो जाएगी लेकिन तुम सब तै कर लो कि नहरू को रखना है या बाहर करना है तो वर्किंग कमेटी में फूट पड़ गई कुछ लोगों ने समर्थन कर दिया कुछ लोगों ने विरोध कर दिया सरदार पटेल उस समय खामोश हो गए, मौन हो गए उन्होंने अपना उपीनियन नहीं बताया तो कई लोगों ने उसका अपना अपना अलग अर्थ लगाया फिर गांधी जी ने का कि फिर ठीक है तुम को जो करना है वो करो, मेरे पास आज से आना बंकर दो वो आखरी दिन था, उसके बाद गांधी जीने कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग में जाना और उनको अपनी पास बुलाना बन कर दिया और उसके 10 वारे दिन के अंदर 3 जुलाई से लेके 17 जुलाई 1947 के बीच में इन्होंने बहुत सारे वो काम कर दिये कि बटवारे में कौन सा हिस्सा पाकिस्तान जाएगा कौन सा भारत रहेगा आर्मी का बटवारा कैसे होगा लोगों का बटवारा कैसे होगा पैसे का बटवारा कैसे होगा वो सब फॉर्मूले तै कर लिए अंग्रेजों ने एक अधिकारी भेज़ दिया उस अधिकारी ने boundary line ते कर लिया और उसके बाद सब कुछ ते होकर 14 अगस्त रात 12 वजे उन्होंने भारत को तथाकतित आजाद कर दिया दो टुकडे करके भारत और पाकिस्तान मैं आपसे बहुत विनम्रता पूर्वक कहने आया हो ये कि भारत और पाकिस्तान का बटवारा कोई वैचारिक आंदोलन का परिणाम नहीं था भारत और पाकिस्तान का बटवारा कोई बहुत बड़े युद्ध करांती का परिणाम नहीं था भारत और पाकिस्तान का बटवारा दो नेताओं के चरित्र से उतर जाने का दुश्परिनाम धाँ हमारे यहां यह कहा जाता है कि सामान में आदमी दुश्चरित्र हो जाए तो उसका स्वयम का पतन होता है लेकिन भारत के ब्रधान मंत्री पद के दावेदार व्यक्ती के चरित्र का पतन हो जाए तो राष्ट का ही बिनाश होता है ये कहानी है हिंदुस्तान के बटवारे के आप बोलेंगे जी क्यों सुनाई इसलिए सुनाई कि एक तरफ सरदार भगत सिंग जैसे छे लाख बत्ती सजार क्रांतिकारी जो भारत को आजाद होकर एक नया राष्ट बनाने का सपना देख रहे थे और एक तरफ जिन्ना और नहरू जैसे लोग जो अपने चरित्र में नीचे गिर कर देश की सप्ता का सौधा कर रहे थे आप बोलेंगे जी हमें तो पहली बार ये सब सुनने को मिला है ये पहली बार आपको सुनने को इसलिए मिला है कि कोई इसको कहने की हिम्मत नहीं करता है इस देश में बहुत सारे इतिहासकार हैं जो नहरू जी के बारे में सब जानते हैं लेकिन पबलिक में जाकर बोलना ताकत नही है नहरू जी एक दिन में साठ सिगरेट पीते थे चेल स्मोकर थे एक सिगरेट छूटे तो दूसरी चालू दूसरी छूटे तो तीसरी चालू जिन्ना एक दिन में 72 सिगरेट पीता था दोनों एक ही ब्रेंट की शराब पीते थे पैरिस में फ्रांस में एक शराब बनती है जिसका नाम है कौई है को उस जमाने में उसकी एक बोतल 16,000 रुपई की आती थी और उस जमाने का एक रुपई आज के 300 रुपई के बराबर है तो दोनों की शराब पैरिस से आती थी कपड़े धुनने के लिए पैरिस जाय करते थी सिगरेट पीना शराब पीना और मास का खाना खाना जिनना सुर का मास खा लेता था नहरू जी गाए का भी मास खा लेता है इसका पता कैसे चला जैसे ही देश के बटवारे हुए तो बटवारे के तुरंट बाद कॉंग्रेस के कुछ नेताओं ने नहरू जी के सामने एक प्रस्ताव लाया कि नहरू जी आपने लाहोर में एक भाशन दिया था और बोला था कि मैं कभी भारत का प्रधान मंतरी बन गया या मेरे हाथ में देश की पाफ डोर आई तो गाय की हत्या बंद करने वाला कानून एक मिनट में बनाऊंगा अब देश के आप प्रधान मंतरी बन गये हैं गो हत्या बंद करने का कानून तो बना दो तो नहरू जी का बहुत मुस्कराते हुए उत्तर था कि वो पहले की बात थी अभी की थोड़ी है तो उसमें पूछा क्यों? क्या तकलीफ है आपको? गोरक्षा का कानून बन जाना चाहिए इस देश में? क्या तकलीफ है आपको? तो नहरू जी ने का मेरे लंच का क्या होगा? और नहरू जी का सेक्रेट्वी जिसका नाम था जोन मथाई वो लिख कर गया है कि नहरू जी के लंच में बीफ चलता था बीफ का मुतलब होता है गाय कमास वो खुद गाय कमास खाते थी और अपने को कश्मीरी पंडित कहा करते थे नहरू जी की इन दो छोटी सी दुष चरित्रताओं ने पूरे देश में सत्यानाश कर दिया क्या सत्यानाश हुआ? अंग्रेजों को पता था कि ये आदमी ऐसा है जिसको हम चाहें तो गुमा सकते है क्यों? जिसको चरित्र में कमजोरी आ जाती है जो लंगोट से पक्का नहीं होता है उसको चाहे वो गुमा सकता है ये दुनिया में सबसे बड़ा रसूल है सार्वजनिक सामाजिक काम करने वालों के लिए जो लंगोट का पक्का नहीं होता है उसको चाहे वो गुमा सकता है तो अंग्रेजों को पता चल गया कि ये तो बहुत कच्छा आदमी है तो उन्होंने उस कच्छे आदमी के कच्छे पन का भरपूर फाइदा उठाए और संसद में बार बार भाशन हुआ एटली बोलता है, चर्चिल बोलता है कि चिंता मत करो, नहरू के हाथ में सकता है हम जो चाहेंगे वही होगा तो आप चाहेंगे तो क्या होगा तो चर्चिल ने कहा कि चिंता मत करो भारत से हम लोटने के बाद भी भारत में वही होगा जो हम चाहेंगे तो एटली पूछ रहा है कि दिस्तार से जरा बताओ तो चर्चिल कहता है कि देखो हम भारत को छोड़ देंगे लेकिन हमारी भाषा भारत में रहेगी हम भारत को छोड़ देंगे लेकिन हमारे कानून भारत में रहेंगे हम भारत को छोड़ देंगे हमारी संस्कृती भारत में रहेगी हम भारत को छोड़ देंगे हमारी सिख्षा व्यवस्था भारत में रहेगी हम भारत को छोड़ देंगे हमारी संस्थाए भारत में रहेगी हम भारत को छोड़ देंगे हमारा धर्म भारत में रहेगा और ऐसा बोलते बोलते कह गया कि बस इतना ही होगा कि अभी हम गुरे अंग्रेज भारत में राज कर रहे थे कल से काले अंग्रेज करेंगे चिंता करने की जरूरत नहीं और आप जानते हैं आजदी मिलने के बाद नहरू जी का जो पहला भाशन हुआ भारत की संसद में वो संसद के अंदर recorded है साड़े तीन गंटे का speech है जिसमें नहरू जी कह रहे हैं कि भारत की आजादी के बाद हमें भारत चलाना है तो इनी अंग्रेजों की मदद लेनी पड़ेगी जिनोंने अब तक भारत चलाया है इसलिए मैं संसद में ये एनाwn करता हूँ कि अंग्रेजों की बनाई गई प्रसाश्मिक व्यवस्था जैसी की तैसी ही चलेगी मने ICS officer, IPS officer, IRS officer, सारे के सारे officers वैसे ही रहेंगे अंग्रेजों की बनाई गई पुलिस वैसी की वैसी ही रहेगी और उसी दिन से तै हो गया कि भारत की आज़ादी शून में है क्योंकि जिस बात के लिए भगत सिंग आज़ादी चाहते थे वो तो हुआ ने भगत सिंग का सपना क्या था 28 सितंबर 2007 को भारत की सरकार भगत सिंग के डायरी के बहुत सारे पन्ने पब्लिश करने जा रही है जो आपको पढ़ने को मिलेंगे जो अब तक छुपा के रखे गए जान पूज कर छुपा कर रखे गए कुछ ऐसे पन्ने हैं भगत सिंग की डायरी के जो देश के सामने आने चाहिए थे 50 साल पहले लेकिन नहीं लाए गए क्योंकि उन पन्नों में भगत सिंग ने भविश्य का भारत कैसा होना चाहिए उसका खाका लिखा सी भगत सिंग लिखते हैं कि आजादी के बाद भारत में अंग्रेजों के कानून नहीं चलेगे अंग्रेजी पुलिस व्यवस्था नहीं चलेगे अंग्रेजी में आए विवस्था नहीं चलेगी लेकिन भारत के प्रथम प्रधान मंतरी कह रहे हैं संसद में कि आजादी के बाद हमें अंग्रेजी पुलिस भी चाहिए कानून भी चाहिए अधिकारी भी चाहिए तो अंग्रेजों का बनाया हुआ कानून जिसका नाम है इंडियन सिविल सर्विसिस एक्ट नहरू जी नहीं बदला इंडियन पुलिस एक्ट नहरू जी नहीं बदला इंडियन एजुकेशन एक्ट नहरू जी नहीं बदला Land Acquisition Act नहरूजी ने नहीं बदला और 34,735 कानून नहीं बदले जो बदलने चाहिए थे पहले ही दिन 15 अगस्त 1947 वो सब के सब कानून हमारे उपर लदे हुए हैं और आज भी हम उन कानूनों के नीचे गुलाम हैं अंग्रेजों की पुलिस को इंडियन पुलिस Act के आधार पर ये अधिकार था कि वो जब चाहे किसी हिंदुस्तानी को मार पीट कर सकते हैं जब चाहे किसी हिंदुस्तानी के घर में घुश सकते हैं निूसेंस खड़ा कर सकते हैं उसके घर के सामान को तितर बितर कर सकते हैं ये अधिकार हर पुलिस ओफिसर को था आजादी मिलने के 60 साल बाद भी ये अधिकार पुलिस ओफिसर को है वो जब चाहे आपकी पिटाई कर सकता है जब चाहे उठाकर आपको लॉक अप पे बंद कर सकता है जब चाहे उठाकर आपकी संपत्ती लेके जा सकता है और आप उस पुलिस ओफीसर का कुछ बिगाड नहीं सकते अगर वो आपको एनकाउंटर में मार दे तो आप उसका कुछ नहीं कर सकते आप जानते हैं बहुत सारे पुलिस ओफीसर इसी ताकत का दुरुपयोग करते हैं पंजाब में, जम्मू काश्मीर में, नंदी ग्राम बंगाल में और उस दुरुपयोग का अंतिम दुश्परिनाम होता है कि समाज के अंदर पुलिस के खिलाफ एक बगावत की भावना होती है जो कभी-कभी किसी गलत रास्ते पर मुड जाते है यह कानून बदला नहीं इंडियन एडिकेशन बदला नहीं अंग्रेजी को भगाया नहीं जब अंग्रेज भावे तो अंग्रेजी जानी चाहिए वो भगाया नहीं सब कुछ रख लिया बस अंग्रेज चले जाए बाकी सब भारत में रह जाए ये आज़ादी का तक्ठ निकला भगत सिंग का सपना था कि अंग्रेज के साथ अंग्रेजियत जाए इस देश मैंसे अंग्रेजों के साथ अंग्रेजियत जाए ये भगत सिंग का सफना था लेकिन आज़ादी के बाद भारत के प्रधान मंत्री पहले पंडिक नहरू ने अंग्रेजों को विधा किया अंग्रेजियत को समाल के रख लिया दुश परिणाम क्या हुआ उसका अंग्रेज जब भारत छोड़ कर गए तो भारत में गाय का कतल करने के लिए 350 कतल खाने होते थे अब अंग्रेजों के जाने के 7 साल के बाद इस देश में 36,000 कतल खाने हो गए गाय का कतल करने वाले जब अंग्रेज हिंदुस्तान छोड़ कर गए थे तो एक साल में 30,000 गाय कटती थी अब अंग्रेजों के 60 साल के बाद इस देश में एक दिन में 30,000 गाय कट जाती है ये हमने विकास किया अंग्रेज जब इस देश को छोड़ कर गए थे तो गाय का मास अंग्रेजों की पुलिस खाती थी और अंग्रेजों की सेना खाती थी अंग्रेजों के चले जाने के 60 साल के बाद भारत की गायों का मास दुनिया के तमाम लोग खा रहे हैं यहां से गाय का मास एक्सपोर्ट किया जा रहे हैं अंग्रेजों के जाने में यह जो कानून नहीं बदला सरकार में अंग्रेजों के जाने के बाद भी नहीं बदला, उसका आज दुश्परिणाम ये है, कि गाय के एक-एक साल के बच्छडे, दो-दो साल के बच्छडे राद दिन काटे जाते हैं, ट्रक के ट्रक भरके कतल खानों में बेजे जाते हैं, किसी कतल खाने के सामने आप जाके दस मिनट खड़े नहीं आणो सकते हैं, पंजाब से गायों का इतना कतल हुआ है, कि देशी गाय ही दिखाई नहीं देती इस पूरे पंजाब में, पंजाब के मैं जितने भी गायों में आज तक गया हूँ, किसी भी गाओं में देशी गाय का धर्शन नहीं मिला हिंदुस्तानी गाय थर पारकर, साहीवाल, काक रेजी लाल सिंधी, सफेद सिंधी, गाठी ये सब भारत की गाएं है कई दिखने को नहीं मिलती है जो पंजाब में दिखाई देती है वो सब अमरीकी गाए होलेस्टियन, फ्रीजियन जिसको अंग्रेजों ने लाकर यहाँ छोड़ा और हिंदुस्तानी गाए को साफ करा दिया और यह सिर्फ पंजाब का हाल नहीं है पूरे हिंदुस्तान में यही हो रहा है देशी गाए का बड़े पहमाने पर कतल अंग्रेजों का तरक यह था कि गाए का मास खाने में बहुत स्वादिस्ट है आज हमारे देश में जो काले अंग्रेज चला रहे हैं सरकार को वो भी यही कहते हैं कि गाए का मास खाने में बहुत स्वादिस्ट है इसलिए गाय का कतल बंद नहीं हो सकता चालू रहे अंग्रेज उने एक कॉन्वेंट इसकूल खोला था कलकता में 1760 में अब हिंदुस्तान में हजारों हजारों कॉन्वेंट इसकूल गली गली में है और मुझे ये कहते हुए बहुत शरम आती है कि हिंदुस्तान में बजरंग वली कॉन्वेंट स्कूल भी है स्वरस्वती माता कॉन्वेंट स्कूल भी है आज तक मेरे समझ में नहीं आया बजरंग वली का कॉन्वेंट से क्या कनेक्शन है और जो कॉन्वेंट चलाने वाले हैं उनको मैं रोज पूछता हूँ कि भाईया ये बजरंग वली कौन से कॉन्वेंट में पढ़ने गए थे जो तुमने बजरंग वली कॉन्वेंट इस्कूल चला दिया तो कहते हैं राजीब भाई कुछ भारत का कुछ अंग्रेजों का ये खिचणी है सूचते नहीं समस्ते नहीं विचार करते नहीं कि ये कॉन्वेंट इस्कूल हमारे लिए जरूरी है अंग्रेज कॉन्वेंट इस्कूल चलाते हैं यूरोप में पिछले रही हजार साल से एक परमपरा चल रही है जो खराब और अच्छी है वो आप तै करिए मैं सिर्फ परंपरा बताता हूँ कि सत्तर प्रतिशत समाज के इस्तुरी और पुरू शादी नहीं करते ये धाई हजार साल पुरानी परंपरा है ये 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 करते लेकिन बिना शादी के बने हुए पती पत्नी की तरह से रहते हैं तो बच्चे तो पैदा होते ही हैं अब ऐसे पती पत्नी जो शादी करते नहीं और बच्चे आ गए वो कहते हैं बाई एक्सिडेंट आ गए हमने तो बच्चे लाने की प्लैनिंग की नहीं थी वो तो accident से आ गए तो ऐसे बच्चों को सरकार पालती है क्योंकि पती पती नहीं पाल सकते और उन बच्चों को पालने के लिए चर्च को fund दिया जाता है चर्च उस पैसे से Convent School चलाता है Convent का अंग्रेजी में मतलब होता है Lawaris बच्चों का School आप चाहें तो Oxford Dictionary खोलिए Webster Dictionary खोलिए और C-O-N-V-E-N-T का मतलब देख लीजे C-O-N-V-E-N-T का मतलब है Lawaris बच्चों का School जिनके बाप का पता नहीं जिनकी अम्मा का पता नहीं ऐसे बच्चों का School आप जानते हैं Convent School में बच्चे जब पढ़ने जाते हैं तो उनको Teacher नहीं कहना सिखाया जाता वो कहते हैं ये Father है ये Mother है ये Brother है ये Sister है Teacher नहीं है Father है Mother है Brother है Sister है क्यों? असली नहीं है तो नगली से ही काम चलाना पड़ेगा असली तो है अब मुझे अपना सिर्फ पीटने का मन करता है कि जो Convent School चलाए जाते हैं बिना माबाप के बच्चों के उन Convent School में अच्छे खासे माबाप के बच्चे पढ़ते और वो गर्व से कहते हैं मेरा बेटा सेंट जोजफ Convent में पढ़ता है मेरी बेटी सेंट मेरी Convent में पढ़ती है फिर मैं पूचता हूँ लावर इस बच्चों के स्कूल में तो थोड़ी देर के लिए परिशान हो जाते हैं फिर जब मैं उनको डिक्शनरी खोल-खोल के दिखाता हूँ पढ़पढ़ के सुमयता हूँ तो कहते हैं जी बही क्या करें अच्छी सिख्षा देनी है तो मजबूर ही का कुछ समझोता करना है मैं उनसे कहता हूँ कि आप क्या समझोता करना है जरा सोचो तो सही हमारे भारत की परंपरा है कि कि किसी भी बेटे या बेटी की दो माताएं हो सकती है आप पुराने जमाने से ढूमना शुरू करो तो हर एक महान व्यक्ति की दो तीन माताइं मिल जाएंगी राणा प्रताप की दो माताइं एक पन्ना धाय जिसने दूद पिलाया और एक असली मा जिन्नों ने जनम दिया शिवाजी की दो माताइं तो भारत में ऐसी परंपरा हजारों साल से है माताइं दो हो सकती है, तीन हो सकती है बाप एक ही होता है लेकिन कॉन्वेंट इसकूल में पढ़ने वाले बच्चों के दो-दो बाप होते हैं एक तो घर में है असली और दूसरे इसकूल में नकली फादर mother, brother, sister अब आपको बहुत खराब बात कहता हूँ आपके दिल पे चोट पड़े इसलिए कहना चाहता हूँ भारत में एक बहुत खराब शब्द है उसको बाद मैं बोलूँगा पहले अंग्रेजी में बोलने तो अंग्रेजी में एक बहुत खराब शब्द है उसका नाम है bastard ब-ए-ए-स-ट-ए-र-ड इस bastard शब्द को अगर आप खोल के देखो डिक्शनरी में आक्सफर्ड में या चेंबर्स में या वेब्स्टर में तो इसका अत्रारत है ऐसा लड़का जिसके दो बाप उसको bastard कहते है हमने अपने अच्छे खासे बेटे-बेटियों को कॉन्वेंट में भेज-भेजके bastard बना गे है और हम्हुआ घर्म से कह रहा है कि हमारी बेटी हमारा बेटर कॉन्वेंट में पढ़ता है क्या हुआ हमारे दिमाग को खराब हो गया नेरी जी का दिमाग खराब हुआ एडविना के कारण समझ में आता आपको क्या हुआ आप ये क्यों फसे हैं चक्कर में मेरी विंती है आप सभी को अगर जो भगत सिंग की सच्ची श्रत धांजली अर्फित करना चाहते हैं तो भगत सिंग जी की जो छपने जा रही है डाइरी 28 सितंबर को छप जाएगी जरूर खरीद के पढ़ना उसमें उनके विचार हैं कि अंग्रेजों के जाने के साथ अंग्रेजी सिख्षा जानी चाहिए हमें वो नहीं चाहिए इस अंग्रेजी सिख्षा को हमने पकड़ के रख लिया, अपने हिरदय से चिपका लिया, अंग्रेज चले गए, कॉन्वेंट छून गए, और मुझे दुख है यह कहते हुए, कि कॉन्वेंट स्कूलों में चल रहा सारा का सारा खेल, हम हिंदू, सनातनी और अपने को भारति मानने वाले लोगों के डोनेशन से होता है, आप में से कई लोगों को यह गलत फह्मी होगी, कि शायद कॉन्वेंट स्कूल विदेशों से आई हुए फंड से चलते हैं, मुझे भी पहले यह गलत फह्मी थी, मैंने एक बार संसद में मेरे एक मित्र को सवाल दिया लिखकर, कि जरा सरकार को पूछो कि कॉन्वेंट स्कूल का एक साल का कुल खर्चा पूरे भारत का जो है, उसका वो क्या है, क्लैसिफिकेशन क्या है, कितना भारत से आता है, कितना विदेशों से आता है, तो पता चला कि कॉन्वेंट स्कूलों में हर साल अठारे हजार करोड रुप इंग्लेंड में इसको बोलने की जरूरत है, क्योंकि वहां साल में आठ महीने सूरज ही नहीं निकलता, साल में आठ महीने जिस देश में सूरज ना निकले और गल्पी से किसी दिन निकल रहा है, यहां तो रोज सूरज निकलता है, करोणों साल से निकल रहा है, अगले करोण साल तक निकलेगा हम कहां फस गए इस गुड मॉर्मिंग और उससे भी आगे की मुर्खता गुड नाइट हिंदुस्तान की एवरी नाइट इस गुड नाइट यूरोप में होता है रात को बरफ पढ़ती है और एक रात को नहीं दसियों बीसियों रातों को बरफ पढ़ती र क्योंकि सूरज तो निकलता नहीं महिनों महिनों कभी अचानक वो तीन बजे के आसपास जलत दिखलाता तो वो चला के गुड आफ्टर नून हमारे याद अब्री आफ्टर नून इस गुड आफ्टर नून काहिके लिए फज़ए चक्र में गुड नून गुड आफ्टर क्योंग पढ़ा कि अपके बच्चों को हमने आधा अमरीज बना दिया कैसे बच्चे जो क्योंग में पढ़ते हैं उनके पिताजी का नाम है राम धयार माता जी का नाम है गायेत्री देवी बेटे का नाम हो गया टिंकू मेरे समझ में नहीं आता कि ये राम दयार और गायत्री देवी का टिंकु का से आता है टिंकु का अर्थ समझते हैं सिर से डिक्ष्णरी खोली ऑक्सफर्ड की वेबस्टर की टिंकु का अर्थ है आवारा लर्का और आवारा का अर्थ आप समझते हैं जो बाप की ना सुने मा की ना सुने घर में ही न रहे वो आवारा लड़का सीधा सादा भुला भाला आपका बेटा आप उसको टिंकु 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 बोल बोल कहीं बनाने वाले हैं आवारा और ये टिंकू अकेला नहीं है इसके साथ बबली भी है बबली दिंपल ट्विंकल बबली डबली डबलू बबलू पता हैं कहां कहां से बिचित्र नाम ये लाला के अपने अपने धर में रखना शुरू कर दो हमारा पता है क्या हुआ पहचान ही खतम हो गएगी राम डयाल की पहचान है गाहित्री देवी की पहचान है टिंकू की क्या पहचान है राम डयाल गाहित्री देवी की पहचान है बबली डबली की क्या पहचान है बबलू डबलू की क्या पहचान है हम लोग इतने मूर्खता म ख़ज गए ये सब मैं अपने जीवन को खसा लिए कैसे विचित्र हम हिंदुस्तानी हो गए हैं हम हिंदुस्तानी ऐसे हो गए हैं कि गाय का टतन हो खून भी नहीं खौलता पानी हो गया कुट्टे पाल-पाल के रोज सवेरे सवेरे सेर करने जाते हैं मैं ने देखा है ये टिंकू-पिंकू-बबलू-डबलू के जो अम्मी पप्पा है ना वम्मी पपा ये कुट्टों को सवेरे लेकी सहर कराने चाते हैं और मैंने कई ऐसी मम्मियों को देखा है जो अपने घर के बेटे या बेटी को गोद में नहीं उठा सकती उसको आया उठाएगी वो कुट्टा लेके सवेरे सवेरे सहर पर जाएगी कुट्टे का पिल्लू बाहंद के सवेरे जाएगी सहर पर अपने घर के पिल्लू को नाश्ता देने के लिए भी फुरसत नहीं है क्योंकि उसको कुट्टा टहलाने के लिए लेके जाने और वो कुट्टा जात का ही ऐसा है जहां ताम भाये वही शूचू कर ले कोई मैनर्स न कि उसको परण परण के लिए और वो कुट्टा में बड़ा निचिप्र है देख यहीं करता है आपकी कार को देखेगा चार परफ चक्कर रणाएगा वो कार का पहिरा सब्स्रे अच्छा दिखाई देगा उसरी के काव उसको करते को घर में बांगे बहारे बोड पहंगे तेने धिविवियन ओड़ यह है हमारा कच्रा हो गया पहचानी को पहले हैं पहले हर घर के सामने बाली चाहिए अब अब जुटा हमके विकास करिए गाइकों काट के मास ठारे हैं कुट्टें तो घर के सामने बांग रहे हैं जो आपको भी चिकला है पर उसी को भी चिदा आने वाले को उससे भी जादा चला है। कहना था कि यही एक ऐसा जीव है। जो आने वाले भविश्य में किसी काम का नाम को गाय को लेके नहीं गए, बैन को लेकर नहीं गए, कुट्टे को लेके गए, उपरती कात्मु कहें। उस युदिस्टा लेके अपने साथ उस कुट्टे को हमने त्री वापस लाकर नहीं बाएं लिया। क्योंकि अगेरों के अंगेरों के अंजिक को आने हैं। अंगेर्व पालते हैं कुट्टा, जांके त्यों पालते हैं। व्रोप में ठंड बहुत पड़ते हैं। और जब बहुत ज़ादा थन पड़ती हैं, तो कुट्टे की बहुत ज़रूरत पड़ती है। क्या काम के लिए? बरफ पड़ती है, दस पितूची, पंदर पितूची, बरफ के लीचे बहुत कुछ दब जाता है। गारियां दब जाते हैं, घरों के दर्वाजें दब जाते हैं, तब वो कुट्टा है, जो सून-सून के बताता है कि कहा क्या है। इसलिए अमेरीच कुट्टे को पालता है। उनकी मजबूरी है रिपता है। हमारें कोई मजबूरी नहीं है। लेकिन हम इस अंग्रेजियत नहीं है। तोड़ा आगे और है इस अंग्रेजियत का क्या असर है कौर्रमेंट इसकुलों का। अपने अच्छे खासे हिंदुस्तान में जहां संसीटोशन दलवायों है। तेंपरेचर बरावर का है। ना जादा ठंडी है, ना जादा गरम है। उस हिंदुस्तान के छोटे छोटे बच्चों को गले में ताई लटकवा दिया। कौर्मेंट इकारण। ताई यूरोप में पहने जाती है। और ताई लगाने के पीछे यूरोप में कारण क्या है। चोटमी शतादी में यूरोप में ताई का आविष्का हुआ। और उसका कारण ये था कि यूरोपियान लोगों को ठंड बहुत है। तो अक्सा गंदी गंदी सर्दी थिपाम होता है। तो ना अक्सार बहती रहती है। तो बिचारे पुराने जमाने के अंग्रेश क्या करते थे जेव से कारण निकाल के पोच्च के रखते रहते थे। बाद में उनको लगा कि ये बारबार निकालना पोच्चना रखना ये कुछ बात बन भी नहीं है। तो जले नहीं लटका लोए, हमशा लटकता है। तो उसी दिन सुपर इडियाट बनके शादी करने का। किसी को मैं पूछता हूँ भाईया, ये शादी का दिन है, इडियाट क्यों बन रहे हूँ। ये 3P सूट और टाई लगा के जून की भहेंकर गर्मी में, 45 डिगरी टेंपरेचर में, जब पसीना पसीना शुरीर हो रहा है, टाई सूट लगा के घोड़े पे चड़के बैटे हो, घोड़े पे बैटने की ये ड्रेस नहीं है। तो किते हैं, राजी भाई, आज तो छोड़ दीजे, क्यों? आज शादी है, तो शादी के तिन सुपर इडियट होना है क्या? जोकर बनना है क्या? और मैं कभी-कभी उनसे कहता हूँ कि भाईया, अगर तुम 3P सूट और टाई लगाते हो, तो शादी के समय अपनी पत्नी क मैक्सी में लाओ क्योंकि आप सिग्रहस्ती, पत्नी को साडी महीं लाएंगे और पती देव 3P सूट और टाई पहन जाएंगे मूर्खों के मूर्खों, यही सब कॉन्वेंट की दिशानिया है, यह कॉन्वेंट एजुकेशन ने हमारे दिमाग में ऐसा वाईरिस भर दिया, ना तो हम हिंदुस्तानी रह पाए, ना अंग्रेज बन पाए, हम खिचुडी हो गए, हमारी पहँचान खतम हो गए, मैं दुनिया में बहुत घुमता हूँ, और दुनिया के देशों में जब मैं जाता हूँ तो मुझे बड़ा गर्व होता है, कि जो देश में मैं गया, व अमीरात वाले को कपड़े से पहँचान लेंगे, बहरीन वाले को पहँचान लेंगे, कुवेत वाले को पहँचान लेंगे, उमान वाले को पहँचान लेंगे, और कई बार तो ऐसा होता है, कि पूरे कपड़े देखने की ज़रूरत नहीं, सिर्क पर जो सकार्फ बादा ये आदमी किस देश्टा है, ये हिंदुस्तानी विचित्र बंदा है, कहीं भी घूमे यूरोप और अमेरिका में, पहचानी नहीं सकते कि किस देश्टा है, सरदारों को छोड़ कर। क्योंकि वो अकेले बचे हुए हैं, जिनोंने अपनी पगड़ी नहीं छोड़ी है, जिनोंने अपने केश नहीं छोड़े है, जिनोंने अपना कड़ा नहीं छोड़ा है, जिनोंने अपनी कटार नहीं छोड़ी है, मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ, सिख्खों को तुर जो कोई हमारे पोशाक से हमें नहीं पहचान सके, तो ऐसी इज़त और ऐसे सम्मान का क्या करे? हमारी भाशा बदल गई, हम अब अंग्रेजी में बात करते हैं, पढ़े लिखे लोग ज्यादा अंग्रेजी में बात करते हैं, विचित्र विचित्र शब्द बोलते रहते हैं, कहते हो राजीव दिक्षित, she is my missus, मैं पूछता हूँ, really, she is your missus, क्योंकि missus का मतलब नहीं माले, missus का मतलब होता है, धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला, जी, जी, agreed sir, agreed, मैं आपको सच बता रहा हूँ, जोग नहीं है यह, अंग्रेजों की डिक्षिनरी में, missus का रथ होता है, धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी ऐसी महिला, जिसके साथ आप चाहें तो एक रात हुजा रहे हैं, दो रात हुजा रहे हैं, माने वैश्या और कॉरल गर्ब, वो missus होती है, हम हमारी अच्छी खासी धरम पत्नी को missus बनाने पे तुले हुए, ओ राजीव दिक्षिन, she is my missus, तो मैं पूछता हूँ, really she is your missus, और इसका उल्टा है mister, mister माने पती को छोड़ कर कोई भी पुरुश, जिसको आप इस्तेमाल करने के लिए लाइब पैसा दे के सबीरे विदा करेंगे, वो mister, हम अपने धरम पत्नी को mister बनाते हैं, धरम पत्नी को missus बनाते हैं, बिना सोचे समझे अंग्रेजों की मेकल करके, अपने को अंग्रेजों से बड़ा सिद्ध करने की कोशिश करते हैं, बच्चों को बच्पन से बड़ा करते हैं, उनको कविताएं भी सुनाते हैं, तो अंग्रेजी में twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, उन बच्चों को पूछो भाईया, इसका मतलब क्या है, मालूम नहीं, twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, मतलब मालूम नहीं है, रटा रटा के, रटा रटा के, उसको तोता बना दिया, पोपट, कभी कभी कुछ बच्चे आते, rain rain go away, come again another day, little baby wants to play, फिर मैं उनसे पूछता हूं, मतलब मालूम है, इसका क्या है, rain rain go away, माले बारिश, तुम चली जाओ, कभी भी मताओ, क्योंकि मुझे खेलना है, भगवान ने अगर सुन लिया तो, आप बोल रहे हैं, rain rain go away, बारिश तुम चली जाओ, चली जाओ, कभी भी मताओ, भगवान ने सुन लिया, बारिश आएगी नहीं, भूखे मर जाएंगे आप सब, ऐसी उल्टी उल्टी कभीता, क्यों सिखा रहे हैं, rain rain go away, गवे नगी नगी नदर ने, तो आप बोलेगे, जी कौन सी कभीता हैं सुनाएं, क्या पंजाबी में कोई कभीता नहीं है, बारिश तुम जल्दी जल्दी आओ, जल्दी जल्दी आओ, जादा जादा आओ, मैं तुमको पैसा दूँगा, ऐसी कभीता है मराठी की, ऐसी ही होगी कोई पंजाबी में, ऐसी ही होगी हिंदी में, जिसमें बारिश को हम बुला रहे हैं, रेन रेन गो अगे नहीं सिखा रहे हैं, बारिश तुम चली जाओ, हमारा दिमाग पता नहीं कहां चला ले हैं, ऐसी मूर्खता की कभीता हैं, बच्चों को सिखाते हैं, मूर्खता के स्टेट्मेंट उनको बताते हैं, बच्चों को बोलना सिखाते हैं, मम्मी बोल मा मत बोल मम्मी का मतलब है मरा हुआ M.U. M.M.Y. मम्मी माने मरा हुआ और डैडी डैडी माने मरे हुए जैसा और अब और तरक्की हो गई है अब बोलते है डैड पूरे ही मरा हुआ कितना सुन्दर शब्द है मा कितना सुन्दर शब्द है पिता तो मा पिता माता जी पिता जी सब छोड़ कर मम्मी डैडी मॉम डैड मम्मा पता नहीं कहा कहा मम्मा बोलने में गर्व है अम्मा बोलने में शर्म है अक्सर मैंने घरों में देखा बच्चों को मम्मा बोले के को अम्मा बोलो शर्माती है मम्मा का ही कोई मतलब नहीं है ना अंग्रेजी में है ना फ्रेंच में है ना जर्मन में है ना इटेलियन में है दुनिया की किसी भाषा में मम्मा शक्ती नहीं है और हमारे घरों के बच्चे मम्मा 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 और मम्मा भी जवाब देती रहती, आँ ठीक है ठीक है पेटा बोड़, मेरा आपको हाथ जोड़कर विंती है, अपनी पहचान को मत डुबो ही है, दुनिया में जिनकी पहचान खतम हो जाती है, उनका सब कुछ खतम हो जाते है, दुनिया में हर देश अपनी पहचान के लिए लगता है चाहे वो छोटा सा इराक हो या इरान हो या सौधी अरब हो या फ्रांस हो, या जर्मनी हो, या सुईडन हो या सुईजलेंड हो, या डेनमार को हर देश अपनी पहचान के लिए लड़ रहा है दूसरे किसी भी देश की गुलामी में जाने को तैयार नहीं है, क्योंकि पहचान खतम हो जाएगी, हम खुशी से अपनी पहचान रुटवाने पर खतम करवाने पर तुले हैं मेरी आपको विंती है, कि भगत सिंग जी के शहादत दिवश्टी पूर्वसंद्या पर अपने जीवन में एक संकल्प लें कि हम अपनी पहचान बना कर रखेंगे क्योंकि आपकी पहचान चली गई तो फिर आपकी आने वाली प्यूडी के सामने तो और बड़ा संकट खड़ा हो जाएगा और जिस लोगों के समाज की पहचान चली जाएगा राष्ट भी तूट जाएगा राष्ट भी चला जाएगा बचेगा नहीं इसमें कुछ होएगा इसलिए इस अंग्रेजियत में से डूबे हुए आप सब लोग थोड़ा बाहर आएए अपने जीवन में छोटे छोटे से कुछ संकल्प लाइए और इन संकल्पों की मदद से अपनी पहँचान को आगे बढ़ाएए आप बोलेंगे हम भारत में रहते हैं तो भारत की पहँचान है कुछ वो पहँचान कहा है भारतिय भोजन, भारतिय भाशा, भारतिय भूशा, भारतिय भजन, भारतिय भेशच ये सब भारत की पहँचान है मेरा कहने का मतलब ये है कि जहां भी संबब हो अपनी पहँचान मत खोईए भारतिय भोजन के इस तर से शुरू करिए अपनी पहँचान वापस लाइए मने भारतिय भोजन ही अपने परिवार में और अपने जीवन में अपनाई है यह जो अंग्रेजियत का भोजन है पीजा, बर्गर, हाट डॉग, कोड डॉग, चाउ मींस इसमें कहां फ़सगया आप लो और आप जानते हैं यह पीजा, बर्गर, हाट डॉग, कोल डॉग सब बनते हैं गाय के मास से या सुर के मास से क्योंकि इसको बनाने वाली जो कंपनी है मैक टॉनन और एक है केंट की फ्राइट चिकन ये दोनों कंपनी यह ओपल ली बोलती हैं कि पीजा और बर्गर हम बनाते हैं सुर के मास से और उनकी जो बनती है न मैगी और चाव मिन वो गाय की चर्वी के निकाले हुए रस से है अब है इत तरफ आप बोलो दूसरी तरफ खाऊ पीजा बर्गर या हॉट डॉच यह दूसरी तरफ खाऊ चाओ किर्जा और पीजा क aspirations ऐर तो ऐसे रही तो अगर घीजे करनी है तो यह पीजडर्डी से हाँड़ और ऑंगरेजिं ह तो आप बोलेगे जी क्या खाए हिंदुस्तानी भोजक खाए कोई कमी तो है नहीं अपने पास। तो दक्षिन भारत के वियंजन ले लीजे, इडली है, सावर है, रसम है, उत्तपम है, जो 10-15 मिनट में तयार होते हैं, भारतिय भोजन मत छोड़े, अगर आपने भारतिय भोजन छोड़ा तो क्या होगा, अंग्रेजियत का भोजन आपको मुफीद नहीं आएगा, क्योंकि इंग्रेजियत का भोजन उनके हिसाब से है, जहाँ ठंड बहुत पढ़ती है, माइनस 20 डिग्री सेंटिग्रेट हो जाता है तापमान, वो पीजा बर्गर खाएं तो उनको चलेगा, आप यहाँ प्लस 20 डिग्री सेंटिग्रेट वाले पीजा बर्गर खाएंगे, तो कॉल पंजाब हिंदुस्तान में अकेला पहला प्रदेश है, जहाँ जरूरत से ज़्यादा बजन बढ़ रहा है लोगों का, हर दूसरा पंजाबी ओवरवेट है इस समय, हर दूसरा पंजाबी ओवरवेट है और यह ओवरवेट होने का सबसे बड़ा कारण है, पीशा, बर्गर होट डॉग, कोल डॉग, चाउमी, डबल रोटी, पाव रोटी जो आपके घर में अक्सर नाचते बिकाई जाते हैं, ये डबल रोटी, पाव रोटी आप जानते हैं सबसे ज़्यादा तकलीफ देती है बजन बढ़ाने, मने बजन बढ़ाने में सबसे ज़्यादा मदद कर जादा अंग्रेजी में मत फसी है और फालतू अंग्रेजी तो कभी भी मत बोलिए दूसरों पर रॉब जाड़े के लिए अंग्रेजी तो बिल्कुल मत बोलिए क्योंकि ये गुलामों की भाषा है गुलामी गई, साथ साल हो गया अभी क्यों उसको याद दिला रहे हैं बार-बार अंग्रेजी बोल बोल के तो आप कहिए जी अंग्रेजी तो अंतराश्मी भाषा ये बिल्कुल जूट बात है दुनिया में 200 देश है मात्र साथ देशों में अंग्रेजी चलती है 193 देशों में उनकी अपनी भाषा हैं चलती है फ्रांस में फ्रेंच है, जर्मनी में जर्मन है स्वीडन में स्वीडिश है, हॉलेंड में डच है रूस में रशियन है, जपान में जपैनीज है चीन में चाइनीज है, सब देशों की अपनी भाषा है और इन देशों में मैं सब जगे देख के आया, उनकी सिक्षा, जीवन में छोटे से लेकर उच्चतम सब मात्र भाशा में है, आपको मालूम है, रूस के सभी medical college रशियन में काम करते हैं, रूस के engineering college में रशियन पढ़ाया जाता है, फ्रांस के engineering colleges में फ्रेंच में पढ़ाया हम 110 करोड़ वाले अपनी भाशा क्यों छोड़ बैखे हैं, खुमारी लाइए मन में भाशा के पर बाशा मत छोड़िये अपने, भाशा मत छोड़िये भोजन मत छोड़िये अपना, भजन मत छोड़िये अपना, भारतिय भजन, ये rap music, pop music काँ भज गये इसमें, rap dance, pop dance, मु बरदनाट्यम है, कतकली है, कुछी पुड़ी है, ODC है, कत ठक है, कुछ कमी तो नहीं है, इतने अच्छे डांस है, और भारतिय डांस की विशेषता हैं जरा समझ लीजे, तो आपको पता चलेगा कि ये कितने वेग्यानिक करीके से विक्सित किये हुए है, भारतिय डांस मे सबसे महतपूर है, पद संचालन, पाओं का मूवमेंट, जो दुनिया के किसी भी दूसरे डांस में नहीं है, और पद संचालन इसलिए महतपूर है, कि पद के संचालन से बोड़ी का बैलेंस बनता है, बरदनाट्यम, कुछी पुड़ी, कतकली, और थोड़ा कत्थक में आ तो अगर महिलाएं इस डांस को कर रही है, तो जीवन परियंत निरोगी रहने की आश्वस्ती है, गारंटी है, कैसे? बरदनाट्यम की मुद्रा देख लीजे, पाओं को जिस तरह से रखा जाता है, जिस तरह से हमारे देश की माताएं बहने बरदनाट्यम में अपने पाओ क्योंकि उसी में से जीवन आगे बढ़ता है, वो जितना फ्लक्सिबल होगा, मा की आने वाली संतान उतनी अच्छी होगी, तो सारे डांस का पतसंचालन गरभाशे के मूमेंट से है, बहुत रिसर्च है इस पर भारत को, यूरोब का पतसंचालन तो पता नहीं किस तरह का ह यह अमेरिका का तो और भी विचित है, तो अपने डांस मत छोड़िये, अपने भजन मत छोड़िये, अपनी भूशा मत छोड़िये, अपनी भाशा मत छोड़िये, अपना भोजन मत छोड़िये, अपनी आउशदी भी मत छोड़िये, आउशदी से मतलब भारत में हैं, तो तो भारती आउशदियों का उपयोग करिए क्योंकि भारती आउशदियों का उपयोग जो है वो आपके लिए मुफीद है कारण हम जहां रहते हैं वहां समसीतोशन जलवायू है इसका ध्यान रखे यूरोप और अमेरिका वाले जहां रहते हैं वहाँ बहुत ठंड है वहाँ दोई मौसम होते है ठंड और भेंकर ठंड गर्मी नहीं आती वहाँ पर ब्राजील और मेक्सिको की तरफ चले जाए ना तो वहाँ भी दोई मौसम है बारिश और भेंकर बारिश ब्राजील और मेक्सिको में 8-8 महीने बारिश होती रहती है रु भारत अकेला देश है जहां छे मौसम हैं और 16 क्लाइमेटिक जोन्स हैं दुनिया में बिचित रहे लिदेश भारत के बारे में तब मुझे जादा पता चला जब मैंने विदेशों में घूमना शुरू किया भारत में आप दुनिया का कोई भी मौसम देखना चाहें तो इस द लिए अस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड का दल्दल देखना हैं तो उड़िसा और बंगाल में आजाएं। अगर आपको अफ्रीका का रेगिस्तान देखना है साहरा तो जैसलमेर में आजाएं। अगर आपको चिल चिलाती हुई धूप देखनी हैं तो करनाटयक कम बाकी सबी देशों में दो या तीनी क्लाइमेटिक जोन्स हैं इसलिए शायद भगवान को भी भारत में जन्म लेने की इक्षा रहती है। उस देश के मौसम में होने वाली गथविदिया भी विशिष्ट हैं। जैसे हम समसी तोषन हैं। समसी तोषन जलवाईू में वाईरल और वैक्टेरियल इंफेक्शन जादा नहीं हो सकता। जहां ठंड बहुत है वहां viral और bacterial infection maximum होगा यहां ठंड इतनी नहीं है तो viral और bacterial infection सबसे कम होगा और हमारे यहां तो सूरी का प्रकाश हर समय उखलब्द है 24 गंटे में 12 गंटे सूरी निकलता इस देश में तो virus और bacterial को मारने का तो सारा काम यह सूरी करता रहता है तो आप क्यों यह anti-viral injection लगवाते रहते हैं anti-vacterial injection ठुगवाते रहते हैं कभी hepatitis B के नाम पर, कभी hepatitis C के नाम पर, कभी polio के नाम पर, कभी किसी के नाम पर हमारे पास तो सूरी ही सबसे बड़ा रक्षक है हमको तो कोई anti-vacterial और anti-viral vaccine की जरूरती नहीं है भगवान नहीं हमारी सुरक्षा व्यवस्ता करके बेचिये हम अंग्रेजों की नकल करकर के ठुकवा रहा है कभी ये vaccine, कभी वो vaccine, कभी और उसी मेंसे दुश्परिणाम आ रहा है और वो दुश्परिणाम है कि आपको जिंदगी में जो रोग कभी होने नहीं चाहिए वो 20-25 साल की उमर में शुरू हो रहे अभी 25 साल के लड़के-लड़कियों को मैं देखता हूँ कार्डिय करेस्ट हो रहा है, हर्ट टेक हो रहा है, अर्थराइटिस हो रहा है गुटनों का दर्द हो गया, कमर का दर्द हो गया 20-25 साल में ये रोग कहां से आए क्योंकि आपको जो इंजेक्शन ठोके गए हैं बच्पन से जिनकी आपको जरूरत नहीं है, उनके दुश्परिणाम तो मेरी आपको विरिंती है कि भारत में रहते हैं भारत की जलवायू को ध्यान में रखकर अपनी चिकित्सा विवस्था करिए तो आप बोलेगे जी भारत की चिकित्सा विवस्था हम तो जानते नहीं है पढ़ लीजे, जानने में आ जाएगी भारत की चिकित्सा विवस्था का नाम है आयरुवेद यूरोप और अमेरिका की चिकित्सा विवस्था का नाम है एलो पैथी एलो पैथी कोई महान है और आईरुवेद कोई नीचा है वह यह नहीं कह रहा हूँ या आईरुवेद महान है एलो पैथी नीचा है वह नहीं कह रहा हूँ बारत के लिए जो सबसे आवश्यक है वो आईरुवेद है यूरोप के लिए आवश्यक है वो एलो पैथी है उनको उनका मुबारत आप अपना देखिए तो आप बोलेगे जी आईरुवेद का तो अपने को कुछ पता नहीं है पता कर लीजे बहुत आसान है अभी आईरुवेद की बहुत सारी पुस्तक है पंजाबी में छप गई है हिंदी में है, मराठी में है, गुजराती में, तमिल में, तेलगु में संस्कृत में तो थी ही, अब इन भाषाओं में भी आ गई है तो आप बोलेंगे नाम ही नहीं पता, नाम सुन लीजे, मैं सुना देता हूँ बहुत अच्छी आईरुवेद की पुस्तक है, जो सब घर में रहनी चाहिए उसका नाम है अश्टांग हिर्दयम पंजाबी में हैं, हिंदी में हैं, मराटी में हैं, तेलगू में, तमिल में, कंणर में 21 भाषाओं में इसका नुबाद हो चुका है, ये घर में रखिए